Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, India में लोगों को अपनी बाइक्स को मॉडिफाई करना बहुत ज़्यादा पसंद है और ये बात Bike के एक कंपोनेंट पे सबसे ज़्यादा लागू होता है, वो है Bike का Silencer. जी हाँ, बहुत सारे लोग जो Stock silencer जो कि नई Bike के साथ कंपनी के द्वारा फिट करके भेजा जाता है, उस Stock silencer को हटा देते हैं और उसकी जगह में Aftermarket Silencer लगाते हैं, जिसमें जो नॉइज का प्रोडक्शन है वो ज़्यादा होता है, जिससे ज़्यादा आवाज़ आता है, जिसमें थम्पिंग का साउंड ज़्यादा होता है। अब इससे जुड़ा हुआ दो सवाल है। पहला ये कि ऐसा करने से क्या engine के ऊपर में कुछ effect पड़ता है कि नहीं पड़ता है, और दूसरा सवाल है कि Mileage में क्या impact पड़ता है Aftermarket Silencer से। तो इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वैसे इससे पहले एक वीडियो मैंने आपको बुलेट के लिए 16 best silencer with sound comparison के साथ एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही 16 बेस्ट साइलेंसर्स का बाइंग लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, Aftermarket Silencer सही है या गलत है, ये दो चीजों के ऊपर में डिपेंड करता है। पहला, आपके पास Bike कौन सी है, कार्बोरेटर से चलने वाली Bike है या फिर fuel इंजेक्टेड Bike है, और दूसरा, आप जो Silencer लगा रहे हो Aftermarket Silencer, वो किस क्वालिटी का लगा रहे हो। आइए मैं आपको इस चीज को एक्सप्लेन करता हूं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि Silencer का बेसिकली काम क्या होता है, जो Exhaust system है उसका काम क्या होता है हमारी Bike में। अब देखिए, engine के cylinder के अंदर में जो petrol जलता है, उस petrol के जलने की वजह से जो भी Exhaust गैसेस प्रोड्यूस हो रही, जो भी धुआं प्रोड्यूस हो रहा है, वो Exhaust गैसेस इस Silencer से होके ही एटमॉस्फेयर में जाती है। ये जो Silencer है वो engine का जो नॉइज है उसे भी कम कर देता है और साथ ही जो Exhaust गैसेस में जितने भी हार्मफुल गैसेस है, carbon monoxide, hydrocarbon, sulphur dioxide और भी जो गैसेस है, उन सारी गैसेस को भी ये कंट्रोल करता है हमारा Silencer, जो Muffler है और जो Exhaust system है। अब देखिए, कोई भी कंपनी हो, जब कोई भी वो अपना किसी भी सेगमेंट का, किसी भी सीसी के Bike को मैन्युफैक्चर करती है, तो engine का डिजाइन, engine की कैपेसिटी, engine का power, engine का टॉर्क, engine का आरपीएम, engine का जो कूलिंग सिस्टम है, इन सब चीजों को ध्यान में रख के ही उस Bike के लिए एक Silencer को चुनती है और उस Silencer को उस Bike में फिट करती है, जिसे हम लोग कहते हैं Stock silencer. ठीक है, अब अगर आपने Stock silencer हटा दिया और उसकी जगह में नया Silencer लगा दिया है, तो ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि उससे Mileage कम होगा या उससे engine के Performance में फर्क पड़ेगा, लेकिन यह डिपेंड करता है कि आपने अपनी Bike में जो Silencer लगाया है वो कौन सा Silencer लगाया है। क्योंकि अगर आपने गलत Silencer लगा दिया, सिर्फ आपने लाउड जो साउंड है, जो Silencer का आवाज को सुन के लगा दिया है, तो इस बात का पूरा चांसेस है कि जो engine का पुलिंग power है वो कम हो जाएगा। यानी कि engine का जो Bike का वेट है और जो Bike के ऊपर में बैठे हुए rider या पिलियन का वेट है, उस वेट के साथ जो engine का Bike को आगे मूव करने का जो power है, जो क्षमता है, वो कम हो सकता है और इससे Mileage बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। मैं आपको समझाता हूं कि ये कैसे होता है। देखिए, अगर आपने सही Silencer नहीं लगाया है तो इससे होगा ये कि जो Exhaust गैसेस Exhaust पाइप और Silencer से होकर बाहर निकल रही है, उन Exhaust गैसेस के बाहर निकलने का जो रेट है वो कम हो जाएगा, वो स्लो हो जाएगा, जिसके बाद Exhaust पाइप और Silencer में जो धुआं है वो ज़्यादा जमा हो जाएगा और इसके बाद एक प्रॉब्लम क्रिएट होता है जिसे हम लोग कहते हैं बैक प्रेशर। बैक प्रेशर में ये होता है कि जो Exhaust स्ट्रोक है उस टाइम पे पूरा का पूरा धुआं बाहर नहीं निकल पाता है, कुछ धुआं engine के cylinder के अंदर में रह जाता है और इसके बाद वो जो धुआं है, जो Exhaust गैसेस वो फ्रेश जो हमारा हवा और petrol engine के cylinder के अंदर में आ रहा है उसके साथ मिक्स हो जाती है, जिसके बाद जो engine का जो power प्रोड्यूस करने का जो कैपेसिटी है वो कम हो जाता है, जो कंबसन स्ट्रोक है वो सही से नहीं हो पाता है, जो petrol है वो सही से नहीं जल पाता है, अनबर्न्ड fuel रह जाता है। और इसके हिसाब से क्या होता है कि engine का जो power है वो तो कम होता है, साथ ही साथ जो Mileage है वो भी कम हो जाता है, क्योंकि जितना petrol जलने से जितना power मिलना चाहिए वो power नहीं मिल पाता है। बहुत से लोग इस चीज़ को ध्यान नहीं देंगे, लेकिन अगर Silencer सही नहीं लगा हुआ है तो इससे ये सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कार्बोरेटर वाली Bike है तो उसमें भी ये सारे प्रॉब्लम होंगे, होते भी है, लेकिन वहां पर आप कंट्रोल अपने आप से कर सकते हो, क्योंकि कार्बोरेटर में क्या होता है कि मैनुअली उसे ट्यून कर पाते हैं, तो प्रॉब्लम वहां पे भी अगर आपने सही Silencer नहीं लगाया है। लेकिन अगर आपके पास fuel इंजेक्टेड Bike है तो वहां पे ये प्रॉब्लम आपके लिए ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि वहां पे ECU होता है, यानी कि engine कंट्रोल यूनिट होता है, और engine कंट्रोल यूनिट में engine के सारे सिस्टम के हिसाब से पहले से ही मैपिंग किया हुआ होता है, सारा डेटा फीड होता है, तो वहां पे प्रॉब्लम ज़्यादा आ सकता है। अगर आपने Silencer को Change किया तो फिर आपको ECU का जो मैपिंग है वो फिर से कराना पड़ेगा, ECU में जो डेटा है वो फिर से आपको फीड फीड कराना पड़ेगा कंप्यूटर के हेल्प से। तो मैं आपको बता दूं कि पहली बात, अगर आप Silencer को Change करने की सोच रहे हो तो आप एक बेहतर क्वालिटी का आपके engine का जो सीसी का डिज़ाइन वगैरह उसके हिसाब से जो फिटमेंट है उसके हिसाब से ही सही Silencer को चुने। और अगर आपने सही बेहतर Silencer अगर चुना तो आपको साउंड जो आपको चाहिए वो तो मिल ही जाएगा, जो थम्पिंग का साउंड है वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे फायदा ये भी आपको मिलने वाला है कि कई बार क्या होता है कि जो आफ्टर मार्केट बेहतर साइलेंसर्स होते हैं उनमें जो रेट ऑफ Exhaust गैसेस का जो बाहर निकलने का रेट है वो इंक्रीज हो जाता है, जिससे कुछ हद तक, बहुत ही कम लेकिन कुछ हद तक आपको बता दूं कि engine का जो Performance है वो बेहतर हो जाता है। साथ ही बहुत बार आप देखोगे कि जो Aftermarket Silencer उसका वेट जो है वो हल्का होता है Stock silencer के मुकाबले में, तो उससे भी जो engine का Performance है वो कुछ हद तक Change हो जाता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आपको Silencer change करना है तो आप Change कर सकते हो, लेकिन आप सही Silencer चुनो।
और ज़्यादा साउंड वाला Silencer नहीं लगाओ क्योंकि उससे नॉइज़ पॉल्यूशन होता है, तो मैं उस चीज़ के लिए ये चीज़ को रिकमेंड नहीं करूंगा। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.